गुड आप्टरनून स्टुडान टॉपिक प्रोसेस कॉस्टेंग येचा अपन सेकंड नंबर सा प्रॉब्लेम आज गेतु है हाँ प्रॉब्लेम निराली पॉब्लिकेशन चा टेक्सबुक मदिल आए तीवाई बेकॉम सेमिस्टर 6 सब्जेक कॉस्ट एनवर्स अपनेंग पेपर सेकंड तर या तीवाई भी कॉम छा टेक्सबुक मदिल हाप्रोब्लेम आहे अनि हाजो प्रॉब्लेम आहे तो एमकॉम साथे देखेल यूजफूल आहे तो इमकॉम ला कॉस्टिंस्पेशल जे जी जिविग्द्यार्थिया आह प्रोड़क्ट जिया हे बजाज लिमिटेड़ से ते दोन प्रोसेस मधन पास होता। इटीज असर्टेन दैट इन इज प्रोसेस 10 परसेंट और टोटल वेट लॉस्ट अपनोजो फर्स्ट प्रोब्लिम पाहिला होता तो सिंपल प्रोब्लिम होता। त्या मदे कुंते ही प्रकर्च प्रोसेस मदे लॉस वो गरी होत नहो था, परन्तु यहाँ प्रोब्लेम मदे काई सांगित लेले, कि इच प्रोसेस मदे 10% ओफ टोटल वेट मजे जे ऊडरो मडेल तुम्हे प्रोडक्षन साथी ठाकलेला है त्या पाई की दहा टक्के वजनाचा जे रौ मडेला ही तेका होनारे लॉस टोनारे प्रोसेस मदे and 20% is scrap the realization from scrap amounted to Rs. 160 per ton and Rs. 400 per ton from process A and process B respectively the cost of figures relating to process are as follows the first delay is the material consume the terms is the process A and process A and process A 2,000 tons of material is the process A the inputs are the process A then 2,000 tons of material is the process A the process A is the process A plus the additional inputs are the 1,400 tons the process A means the process A is the process A the process A contains the process A आणकी इन्पूट आपन प्रोसेस बी मदे टाखना रहुट। त्यानंतर मटेरियल ची कॉस्ट दिलेली आहे परड़न 25 रुपे ए प्रोसेस सेथी आणी बी प्रोसेस सेथी चार्शे रुपे। आणी इतर जी खर्चा ही तते एतर डाइरेक्ट वेजेस 36,000 रुपे प्रोसेस A मधे प्रोसेस B मधे 24,000 आणी चार्जिबल एक्सपेंसेस प्रोसेस A मधे 18,000 प्रोसेस B मधे 12,000 नौशे साथ। महा प्रोब्लेम काल्चा प्रोब्लेम पच्छा कस अवे गलाई तर यहा प्रोब्लेम मधे अपलयाला वेट मधे 10 टक्के लॉस होनारे हे सांगित लेले प्रोसेस मधे। तरन अंतर स्क्रैप ची रियलाइज भेलू सांगित लेली है प्रोसेस A मधन मिलनार अपलेले 1.60 रुपए पर टन। प्रोसेस B मधन मिलनार आहीफ चार्षे रुपए पर टन। तरन जो आदीच आपन पहिला प्रोब्लें पहिला त्या मधे फक्त 1,000 व्यूनिट जाहे ते प्रोसेस ला जात होते, परन्तु या प्राब्लेम मदे दोंदा इन्पूट अपन टाकना रे, प्रोसेस A मदे दों अधर टन्स टाकना रे, प्रोसेस B मदे एक हजार चार्शे टन्स इन्पूट पडना रे, मैं जे B जे वएल प्रोसेस कुर आपन, तयावले एचा शिल्लक राइले मटरियल क्यारी वोईल आणि प्लस B प्रोसेस मदे एक हजार चार्शे टन्स इन्पूट अधर चार्शे टन्स इन्पूट अधर चार्शे डिले लिए दोंचे पंडनास रुपे आणि चार्शे रु या मधे आता कॉलम करताना आपले आला कॉंटिटे दिले लित्या मधे कॉंटिटी आने आमोंट आसे कॉलम कराई छे पर्टिकुलर कॉंटिटी आमोंट पर्टिकुलर कॉंटिकुलर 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 मोdır 2,000 गुनीरे 2,000 उनिले 2,000 के ले तरा अपलेला टोटल कोस्टम लै 2000 उनेट इन्टु 250 इस इक्वल तु 5 लाग अमाउंच कॉलम मा देग्या आणि कॉंटिटी मा देग्या 2000 दोन हजर कॉंटिटी आई टन्स मा देग्या अता जे दोन आइटम दिले ले आई तक लेला डायरेक्ट वेजेस आणि चार्जिबल एक्सपेंस तो त्या वरकुंती ही आईजस्मेंट वगरे काई नहीं त्यामुड एजटी आमाउंड घेचा डायरेक्ट वेजेस 36,000 आणि चार्जिबल एक्सपेंसेज 11,000 या प्रमाने अपन डेबिट साइड लागी हुन्टाफु या डायरेक्ट वेजेस 36,000 आणि चार्जिबल एक्सपेंसेज जा है ते 11 या प्रमाने अपन डेबिट साइड चा पोस्टिंग कम्प्लेट केले अता प्रमान में प्राज बीट केए अनचा तेन परसेंट मंझे कि ती यही तू हंड्रेड तर्ण से थी यहँड़ा काय ओना रहे लॉस होना रहे अनि लॉस मद उन कोंती ही रियलाइज भल्ली मिलिनार ना है मौनुन त्याचा इफेक फक्त कॉंटिटी छे कॉलम लाईल बाय लॉस इन वेट इन ब्राकेट 10 परसेंट ऑफ 2,000 चे 10 परसेंट मंझे कॉंटिटी मादे यही 200 तेची कोंती अमांट नाही मिलिनार अपल्लाला मौनुन अमांट मादे डैश करा त्यान अंदर स्क्रैप जो आहे तो सांगितला है 20 परसेंट पन्स्क्रैप मधून आपले लगाय मिलिनार आहे रियलाइज्ट भैल्यू मिलिनार है दरियलाइजेशन फ्रॉम स्क्रैप अमांट इंट रुपिस 160 पर टन हर्स्ट प्रोसेस मादे कित्या है 160 पर टन सो 20 परसेंट अपन 2000 वर कैलकुलेट करनार आणि त्याला 160 ने गुणों जी आमांट इल त्या आपन आमांट मादे गेनार मघ्या बाय स्क्रैप इंब्रैकेट 20 परसेंट ऑफ 2000 त्या आपन आधी कैलकुलेट करनार मा 20% 2000 चाजर कैल्कुलेट के लिए तै तै 400 मा कॉंटिटी चा कॉलम मदे लिहा 400 मा 400 टर्न जाए ती स्क्रैब ज़ले ले मा तै चा पासुन वेल्यू किती मिलेनार ये 116 रुपे पर टन मानम दुसरे कांसा मदे कैल्कुलेशन करा 400 इन्टु 160 60 आमांट मदे 64,000 माझे स्क्रैब ची अपलेल आमांट मिलेल पन लॉसीन वेट ची आमांट मिलेनार ना ही या प्रमाणे आपन लॉसीन वेट 10% आनि स्क्रैब 20% चा इफेक्ट दाखोला है 2000 वर कैल्कुलेशन के लिए ले करन इन्पूद किती होता 2000 होता 2000 वर 10% काड़ ले ते वोड़ा लॉसीन वेट होता 200 आनि 2000 वर 20% काड़ ले मझे 400 ते वोड़ा स्क्रैब होता पन स्क्रैब गोर आपले आला रेलाइस भेल्ली मिलाली 160 मापन 160 ने इन्टू करून आमांट मदे यतले 64,000 आता अपले याला पुर्चा प्रोसेस ला माल पाठवाईचा है तो पुर्चा प्रोसेस ला मझे प्रोसेस भी आकांट आता याला किती बैलन्स शिल्लक रहतो है तो ते आसाथे आपन क्वांटिटीची बेरिस करनार ती खाली टोटलल लहीनार ते उड़ी सीकडे लीनार त्या तून 200 आणी 400 माइनस करना मझे बैलन्स किती रहते ला एक हजार 400 आपले कड़ी क्वांटिटी किती शिल्लक रहते एक हजार चार्शे पने याचा रेट माई इतना है तर तो रेट आपन कसा काडना रहे तर रेट काडना सथी आपन बैलन्सिंग फिगर काडना रहे आणी ते ची एक वर्किंग नोट देना रहे या पद्धती ने आपन कॉस्ट टॉफ टन पर आउट्पुट कि वहां एका टन सा किती कॉस्टे थे तर चाल्कुलेशन करना रहो तर चाल्कुलेशन कसा कराई थे तर बगा इजी अमांट आहे डेबिट साइड ची ते डेबिट साइड ची अमांट आहे इजी वेरिज के लिए ती थे तोटल ले लिए पाच लाग सत्पिचाईस अजर फाइलाग फोर्टी सेवन थाउजन तीच इकड़े पन लेली फाइलाग फोर्टी सेवन थाउजन आता ही चतुन 64,000 माइनस के लिए बैलन्स आलाए आपला 483,000 मिकांसक मंट लेले बैलन्सिंग पी करें मानूं फक्त रेट कैल्कुलेट कराई था अधा रेट कैल्कुलेट करने साथे आपन हाँ फार्मिला लेलाए यहाँ पद्धतीने कैल्कुलेशन आप कोस्ट पर टन आप आउट्पूट यहाँ साथी फार्मिला है टोटल प्रडक्शन कोस्ट अपन एक्च्वल आउट्पूट अधा प्रडक्शन कोस्ट जो बैलंसेंग तीगर आपले आलेली प्रोसेस ए मधे तो ती आहे 4,3,000 आपने इते बैलंस काड़लाए बगा तो आहे 4,3,000 आणी तैला आपन भाग कितीने देनार जोडे बैलंस चे यूनिट आहे टन्स आहे त्याने भाग देनार मा बैलंस चे टन्स कितीया है 1,400 टन्स मा याने भाग दिला नंतर पर टन चीजी वैल्यू आहे ती कितीया आलेली आहे 345 पर टन या प्रमण आपन ही वैल्यू काड़ली आणी इते आकाउंट मदे दाखवा काउंसा मदे 345 रुपीच चिननना केला तरी चाले रुपीच 345 पर टन बैलंसिंग फिगर या प्रमण आपन हाधी प्रोसेस ए अकाउंट कम्प्लेट केला वंस अगेन पुन्ना संगते आपनी प्रोसेस ए मदे आपन मट्राई कंजून गेतला 2,000 टन्स गुणी ले तरी चालेक्ट वेजेस चाल्जिबल एक्सपेंसेस जसे दिलेली होते तसे आपन डेबिट साइडला लिवन गेतले डेबिट ची टोटल केलेलिये क्रेडिट साइडला काई-काई गितला तो लॉसी इन वेड गितला 10 परसेंट आनि स्क्राप गितला 20 परसेंट या दोनीन चाइट प्रोसेस ला किती मटेरियल जाईल तेसाटी बैलन्स काडला डेबिट ची टोटल क्रेडिट ला मानली क्रेडिट माइनस करूं या बैलन्सिंग पिगराला 1,400 तंस मदे आनी 4,83,000 रुपीज मदे मा पर टंची किम्मात इते क्याल्कुलेट के लेलिये त्या साथी आप्रमाने वर्किंग नोट के लेलिये चार लाग 23,000 आला जे उने टंस बैलन्स हाई त्याने भाग दिला उत्तर आला 325 पर टन इत्पर अंत कहीं डाउटा सेल तर विचारा नेक्स्ट प्रोसेस जिया है त्या है प्रोसेस बी तर हाजो बैलन्स आही प्रोसेस ए तुना लेला तो आपन कैरी फॉर्वर्ड करना रहो एक हजार चार्शे टंस आनी चार लाग 23,000 रुपई तो डेबिट साइड लागया तू प्रोसेस ए अकाउंट एक हजार चार्शे सक्काति मैं क्वान्ट मैं 2023,000 रुपई यहां प्रमाणि चैडी करा त्याही कै पढ़ना रहे मटेरियल एक दिलेला हे 1,400 टर्न्स मदे आगी तैचा जो रेट दिलेला हे तो आहे 400 रुपीज मटेरियल कंजूम आप्टेया लगे इचे तो त्या साथी मटेरियल कंजूम गया सेकंड आइटम कि प्रॉब्लेम मदे एक करेक्शन आपन करूंगे तलेला है तर 1,400 नहीं उस तक अपन ती प्रेंटिंग मिस्टेक है तर 1,140 टर्न आए तो त्योड़ो करेक्शन करूंगे तुमी पन प्रॉब्लेम मदे 1,140 टर्न आए आणि अजा रेटा हे 400 रुपे पर टन्स महिए आपन प्रोसेस बी मदे जे माटेरियल कंजूम गेना रही ते तु माटेरियल कंजूम 140 युनिट कि माट टन्स गुनी इले 40 रुपे पर टन्ची वेल्यू आहे मनुं 40 या प्रमाने कैल्कुलेशन करून अमांट मदे एल 56,000 चपणना अजर रुपे आनी कॉंटिटी मदे एल 140 त्य साइ 12,960 या प्रमाने अपन गेतले डायरेक्ट वेजस 24,000 आणी चार्जिबल एक्सपेंसस 12,960 या प्रमाने डेबिट साइड आपनी कॉंप्लीट जाली आता लॉस कड़ाइचा प्रतेक प्रोसेस मदे 10 तक के लॉस आनी विस तक के स्क्रैप सांगितले आनी सेकंड प्र तो त्या मदे जी रियालाइज वेल जाही स्क्रैप ची त्या है 400 रुपेड पर टन महीं आप्रमाने अपन ग्रेडिट साइड लाइफेक्ट देना रे बाय लॉस इन वेट काउंसा 10 परसेंट ओ आता किती चो 10 परसेंट कड़ाइचे तर माक्चे प्रोसेस मदों 1400 टन आले आणि चालू प्रोसेस मदे आपन 1400 टन टाक ले ले तर आसे हैत 1540 टन मनुन 1540 टन चा दहा टक्के कड़ाइचे ते त्यात एक्षी चोपण डाटन मनुन कॉंटिटी मदे गे एक्षी चोपण ना अमांट मदे डैश करा त्यान अंतर स्क्रैप कड़तान ना सेम कॉंटिटी चा 20 परसेंट काड़ाइचे बाई स्क्रैप इन ब्राकेट 20 परसेंट ओफ 1540 चा 20 परसेंट करते एता है तापले 308 टन आणि एका टन ची रियलाइजवेल लुकी ते आई स्क्रैप ची चार्शी रुपए मनुन 308 गुणी इले चार्शी करा त्योडी अमांटे इल एक ला आणि स्क्रैप यह दोन बुष्टि दाखो लेले आता बैलनसिंग पिवर जाहे कि तुमसा फिनिश गुर सेंग बत्या साथी डेबिट ची टोटल करा पॉन्टिटी ची आणि डेबिट ची टोटल करा आमांट ची ती क्रेडिट साइड ला मांडा त्या तुन क्रेडिट सा चार लाग बावणना अजार सच्छे साथ यह ची पन अपन पर टन ची किम्मत काड़ना रहोत बाई फिनिश टॉक आण यही चार शी वीश रुपए पर टन आ यही कशिया लेली तटै सटी थे वर्किंग नोट दिलेली है यही बालनसिंग तिगरा ही चार लाग बावणना अ यह प्रमाण अपन इथे एकांट सतली ले एड रुपिस 420 पर टन तर इथे आपला सेकंड नंबर साजो प्राब्लेमा ही तू कंप्लीट जालेला है अता कॉस्ट पर टन आपन का काड़ ली तर इथे मा सांगित ले बगा प्रिपेर प्रोसेस अकांट शोईंग कॉस्ट प आपन कॉस्ट पर टन विचार लेली होती मोणों आपन वर्किंग नोट तयार के लेला ही आणि ही तेची वर्किंग नोट इथे आपला सेकंड प्राब्लेम जाहे तो कंप्लीट जालेला है